How to fix UCO bank OTP not receiving problem. तो दोस्तों, यदि आपके पास भी UCO Bank का अकाउंट है और आप क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करते हैं या फिर डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड या फिर आप ऑनलाइन बैंकिंग, नेट बैंकिंग जो भी आप चलाते हो, लेकिन आपको ओटीपी रिसीव्ड नहीं होता है, ठीक है, तो ये केस में दोस्तों आपको क्या करना है, चाहे आप इंटरनेट बैंकिंग रजिस्टर ही कर रहे हो लेकिन आपको ओटीपी रिसीव नहीं हो रहा है, तो वो केस में दोस्तों आपको क्या करना है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहेगा और दोस्तों साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना और इस वीडियो को एक लाइक तो अभी के अभी कर दीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे आना है और मोबाइल के सेटिंग्स पे आने के बाद में आपको स्क्रॉल डाउन करके दोस्तों आपको एप्लीकेशन मैनेजर पे आपको जाना है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको मैं चार तरीका बताने वाला हूँ जिसके मदद से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। शुरू का दो जो रहेगा वो आपका मेजर रहेगा, ठीक है। यहाँ पे ऑल एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको मैसेजेस ढूंढना है, तो चलिए हम यहाँ पे मैसेजेस ढूंढ लेते हैं। यहाँ पे आपको मैसेजेस ढूंढना है, मैसेजेस मैसेजेस यहाँ पे मैसेज आ चुका है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको परमिशन पे जाना है और परमिशन आपको सेटिंग करना है। यहाँ पे जो स्टोरेज है और ये एसएमएस है और यहाँ पे जो फ़ोन दिया गया है, ये तीनों को आपको ऑन कर लेना है, ठीक है। ये तीन ऑन नहीं होगा तो आपको कभी भी ओटीपी रिसीव नहीं होगा। ये तो रहा आपका मेजर प्रॉब्लम, ठीक है। ये करने के बाद में दोस्तों आपको बैक आना है और यदि दोस्तों आपका जो आपका जो मोबाइल बैंकिंग है, आपका आपने जो यहाँ पे यूसीओ का जो आपका मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है, यदि ये आप यूज़ कर रहे हो और आपको ओटीपी रिसीव नहीं हो रहा है तो वो केस में भी आपको सेटिंग में ही जाना है। और भी दो रीज़न मैं आपको आगे बताने वाला हूँ प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, तो बने रहेगा वीडियो के साथ। आपको फिर से एप्लीकेशन मैनेजर में जाना है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे ढूंढना है आपका UCO Bank का एप्लीकेशन, यहाँ पे यूसीओ मोबाइल बैंकिंग खोल लेना है। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको परमिशन पे जाना है और यहाँ पे आपको सारा परमिशन अलाउ कर देना है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों ये दो करने के बाद में आपका ओटीपी जो है वो रिसीव्ड होने लगेगा, ठीक है। यदि दोस्तों 99% तो आपका Problem Solve हो जाएगा, बाई चांस यदि नहीं होता है दोस्तों तो तब आपको क्या करना है, आपको आपका बैंक का टोल फ्री नंबर पे कॉल करके कस्टमर केयर से बात करना है। ओटीपी का प्रॉब्लम आ रहा है, वो सारा प्रॉब्लम आपका सॉल्व कर देगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.